नमस्ते दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे इस YouTube channel पर स्वागत है। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको BALLB 2nd semester का question paper लेकर आया हूँ। यह question paper 2019 का question paper है। 2020 में और 21 में कोरोना की वजह से एग्जाम नहीं हुए। आज का सब्जेक्ट है Sociology दोस्तों, यानी कि समाजशास्त्र। आपको इस question paper को देखने के बाद अंदाज़ा लग जाएगा कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसी question paper से आपके एग्जाम में 4 या 5 क्वेश्चन दोस्तों रिपीट किए जाएंगे। एग्जाम में पेपर 60 नंबर का पूछा जाता है, जिसमें आपको 5 ऑब्जेक्ट दिए जाते हैं 2-2 नंबर के और 5 प्रश्न दिए जाते हैं 4 नंबर के और 5 प्रश्न दिए जाते हैं दीर्घ उत्तरीय 6 नंबर के। टोटल 30 नंबर। कुल मिलाकर आपको 60 नंबर का पेपर पूछा जाता है, जिसमें ऑब्जेक्ट इस प्रकार दिए हुए थे। सही उत्तर का चयन कीजिए। इसमें पहला ऑब्जेक्ट था सोशल थ्योरी एवं सोशल स्ट्रक्चर पुस्तक किसने लिखी। इसका दोस्तों सही आंसर ए था, मार्डन ने। इसके बाद दूसरा पूछा गया था, निम्न में से कौन सा अभौतिक संस्कृति का उदाहरण है। दोस्तों इसका बी ऑप्शन सही है, मूल्य। तीसरा ऑब्जेक्ट पूछा गया था, समाजशास्त्र के जनक कौन है। इसका दोस्तों सी ऑप्शन सही है, अगस्त कामट। इसके बाद चौथा पूछा गया था, ह्यूमन सोसाइटी पुस्तक के लेखक कौन है। दोस्तों इसका ए ऑप्शन सही है, डेविस। इसके बाद पांचवा ऑब्जेक्ट एग्जाम में पूछा गया था, सहयोग करने वाले लोगों में हम की भावना का विकास और उनके साथ साथ काम करने की क्षमता तथा संकल्प में वृद्धि सामाजिकरण कहलाते हैं। दोस्तों यह किसका कथन है? इसका डी ऑप्शन सही है, ई ए रॉस। इसके बाद दोस्तों आपके एग्जाम में 5 क्वेश्चन पूछे गए थे 4-4 नंबर के। इसमें दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, समाजशास्त्र का क्या अर्थ है एवं परिभाषा लिखिए। यानी कि समाजशास्त्र के अर्थ क्या है उसको परिभाषित कीजिए, यह पूछा गया था दूसरे में। इसके बाद तीसरा पूछा गया था, समुदाय की परिभाषा दीजिए। और तीसरे के अथवा में पूछा गया था, संस्कृतिकरण की अवधारणा की विवेचना कीजिए। चौथा पूछा गया था, उपकल्पना क्या है। और चौथे के इसके बाद पांचवा पूछा गया था, सामाजिक अनुसंधान के प्रकार बताइए। छठवां, अनुसूची क्या है? और इसके अथवा में पूछा गया था छठवें के, सामाजिक सर्वेक्षण क्या है? फिर इसके बाद आपके एग्जाम में पांच दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे गए थे छः छः नंबर के। नोट, सभी पांचों प्रश्न के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न छः अंकों का है। दोस्तों आपको एग्जाम में सभी क्वेश्चन को लिख कर आना है, अगर कोई क्वेश्चन नहीं भी बन रहा है तो उसको छोड़ना नहीं है, हर क्वेश्चन का आंसर लिखना है जिससे आपको एग्जाम में नंबर मिल सके। अगर आप क्वेश्चन छोड़ दोगे तो नंबर नहीं मिलेंगे, इसलिए सभी क्वेश्चन को लिखना है। इसके बाद सातवां पूछा गया था, परिस्थिति और भूमिका से आप क्या समझते हैं? भूमिका कैसे परिस्थिति से निर्धारित होती है? अथवा में पूछा गया था, प्रथाओं की चर्चा करते हुए इसकी विशेषता बताइए। आठवां पूछा गया था, जनरीति से आप क्या समझते हैं, इसे कैसे निर्मित किया जा सकता है? इसके बाद आठवें के अथवा में पूछा गया था, समाज की अवधारणा बतलाते हुए उसकी विशेषताएं बताइए। नौवां, सामाजिक संरचना पर एक विस्तृत निबंध लिखिए, यानी कि नौवां क्वेश्चन कहता है सामाजिक संरचना पर एक विस्तृत निबंध लिखिए, यानी कि विस्तार से निबंध लिखिए। इसके अथवा में पूछा गया था, ऐतिहासिक पद्धति के महत्व की विवेचना कीजिए। इसके बाद दसवां क्वेश्चन पूछा गया था, अनुसूची और प्रश्नावली में अंतर स्पष्ट कीजिए। और इसके अथवा में पूछा गया था, साक्षात्कार के प्रमुख प्रकार बताइए। इसके बाद दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन पूछा गया था, समाजीकरण को परिभाषित कीजिए तथा फ्रायड के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। और इसके अथवा में पूछा गया था, सामाजिक नियंत्रण में शिक्षा की भूमिका स्पष्ट कीजिए। दोस्तों यह ग्यारह question BALLB second semester के एग्जाम में पूछे गए थे। इन्हीं question paper से दोस्तों आने वाले समय में जून महीने में 2022 में 15 जून से एग्जाम चालू हो जाएंगे। इसी question paper को दोस्तों रिपीट किया जाएगा, क्योंकि जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं उन्हीं क्वेश्चन को ही बार-बार रिपीट किया जाता है, इसलिए आप इस question paper को बहुत ही अच्छे से तैयार कर लीजिए। दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।